हलो स्टूडेंट्स तो चले आज हम कॉंटिन्यू करते हैं हमारा चाप्टर 9 अर्थमाटिक ने बहुत सारे टापिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं इस चाप्टर में बढ़ी हैं तो चले हम इस चाप्टर को आगे बढ़ाते हैं तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले जल्दी चाप्टर डिसकस कर लेते हैं , और shortcut method से जो मारा mean calculate करने का formula था, mean is equal to a plus summation d divided by n और d को calculate करने का formula था, x minus a तो आपको ये सब आता होगा और अच्छे से आपने cover कर भी लिया होगा अभी हम discrete series को जैसे continue कर रहे थे, तो discrete series में भी हम दो method को देख चुके हैं discrete series में एक तो हमने कौन सा method देख लिया, direct method कर चुके हैं हम direct method से mean calculate करने का जो formula होता है, वो क्या होता है summation fx divided by n और n को summation of fb लिख सकते हैं second जो हम कर रहे थे, last video lecture में वो था हमारा shortcut method discrete series से shortcut method लगा के mean हम calculate कर सकते हैं इस तरह का formula यूज़ कर देख और d को निकालने के लिए हम क्या करते हैं x में से a को minus कर देते हैं आज हम करने जा रहे हैं इसी series का third method step deviation method और step deviation method से mean calculate करने का जो हमारा formula होता है a plus summation f3 dash divided by n into c n यानिकी summation of f देखे, almost the same है अगर हम इससे compare करेंगे तो almost ही मैं हमारा formula बस d की बज़ाए यहाँ पर क्या यूज़ किया हमने d dash और multiply कर दिया c से अब d dash क्या है देखे b क्या है x minus a d dash क्या है d divided by c और c क्या है हमारा common c क्या है हमारा common factor समझे नहीं समझे तो question करते है देखे illustration दिया है आपकी book में जहां पर आपको wage rate दिया है 19 workers का और आपको arithmetic mean calculate करना है step deviation matters तो देखे आपको क्या दिये है wages दिये 10, 20, 30, 40 feet और साथ ही आपको frequency दी है 45325 तो हमें देखने से ही पता चल गया यह कौन सी सीरीज है हमारी discrete सेरीज है अब इस सीरीज से हमें क्या करना है step deviation method लगाके हमें mean को calculate करना है तो सबसे पहला हमें जो चाहिए a that is assumed mean तो आप किसी को भी assume कर सकते हैं हम यहाँ पर 30 को assume कर रही है और इसके बाद हमें क्या निकाला होता है देखें d dash बोला है वैसे तो formula में लेकर उसके लिए भी हमें क्या चाहिए पहले d चाहिए तो d हम calculate कर सकते हैं x minus a से तो x कितना है देखे 10 10 minus 30 कितना हो जाएगा minus 20 20 minus next point पर हम क्या करेंगे x minus 20 minus 30 minus n हो जाएगा 30 minus 30 0 फिर 40 minus 30 कितना हो जाएगा 10 और 50 minus 40 कितना हो जाएगा यह हमारे पास 50 minus 30 कितना हो जाएगा 20 तो इस तरह से हमने क्या calculate कर लिया d calculate कर लिया देखें मैं क्या कर रही हूँ d का एक अलग से column बना देती हूँ ताकि हमें यह साब साब दिखाए तो यह है हमारे पास दे minus 20 minus 10 0 10 and 20 अभी हमें यहां से क्या निकालना है d dash और d dash निकालने का formula क्या होता है d divide by c यह जो d है इसको c से divide करना है c मतलब common factor और common factor क्या होता है हमारा वो हमें खुद देखना पड़ेगा देखे यह d है हमारे पास इसमें से हमको क्या करना है common factor निकालना है देखे 20 है 10 है यह सारे किस के multiples है 10 के multiples है 10 के तो इन सब में अगर 10 common ले लिया जाए तो इसली हो सकता है इन सब में common क्या आ सकता है 10 आ सकता है क्या देखना है आपको यह जो series है D इसमें देखना है कि क्या common आ सकता है किस factor को common लिया जा सकता है तो किस factor को देखिए यह सबी 10 के multiples है तो common हम 10 ले सकते है तो C कितना आ गया हमारा 10 that is common factor तो अब हमें D' किसे निकालना है D divided by C यानि कि common factor तो minus 20 divided by 10 minus 10 divided by 10 0 divided by 10 10 divided by 10 and 20 divided by 10 यह जितने भी numbers है इंको हमने क्या कर दिया सब को common factor से divide कर दिया common factor हमने कितना निकाला था 10 निकाला था तो देखिए अब इसको 10 से divide करने के बाद क्या आएगा minus 20 को 10 से divide करेंगे तो आएगा minus 2 फिर minus 10 को 10 divided करेंगे तो minus 1 आएगा यह आएगा 0 और यह 1 और यह जाएगा हमारा 2 तो अब यह क्या आगया हमारा D' आ गया अब हमें क्या कर रहा है देखिए formula में D' को F से multiply करना है तो एक और column हम बनाएगे जहां पर हम F O D' की क्या कर देंगे multiply कर देंगे F O D' को हम क्या करेंगे multiply देखिए F कितना है 4 और D' कितना है minus 2 तो कितना आ जाएगा 1 4 को 2 से multiply करेंगे 1 और side कौन सा लग जाएगा minus का अब देखिए next है F है हमारा 5 और D' है हमारा minus 1 तो 5 को 1 से multiply करेंगे 5 और side minus का 0 into 3 कितना आएगा 0 फिर 1 को हम multiply करेंगे किससे 2 से F और D' 1 into 2 2 और next हम 2 को multiply करेंगे 5 से 5 और 2 को हम क्या करेंगे multiply 5 तो क्या हो जाता हमारा 10 तो अब हम क्या करेंगे minus वालों को अलग से add करेंगे और plus वालों को हम क्या करेंगे अलग से add करेंगे 8 प्लस 5 कितना होता है हमारा 13 तो minus 13 आ जाएगा 10 प्लस 2 कितना होगा 12 तो 13-12 कितना आजाएगा 1 आजाएगा और जो 1 आएगा हमारा ये minus था हुगा ये क्या आगया हमारे पास summation FD तो आगया अभी हम क्या करेंगे क्या हम पर सभी values को put कर दें mean is equals to एक एक इतना लिया था हमने 30 summation FD' कितना आया था minus 1 और N क्या होगा हमारा F का total इनका total आएगा हमारे पास 19 तो इसकी value भी हम put कर देंगे और multiply C common factor कितना था 10 तो अभी इसको हमने क्या करना है solve करना है जब भी आप इस equation को solve करो तो सबसे पहले ये जो यानि कि plus के इदर वाली side जो है आपको पहले ये solve करने है तो देखिए minus 1 को किस से multiply कर देंगे हम 10 से तो ये कितना हो जाएगा minus 10 divided by 90 10 को 1 से multiply किया 10 minus 10 divided by 19 अभी क्या करना हमको minus 10 को 19 से divide करना है ये आजाए ना हमारा 0.53 अभी देखिए यहाँ पर solve कर दिती हूँ है इस तरह से हमारी कुछ equation बनी है इस तरह अब देखिए ब्रेकेट के बाहर plus का sign है और ब्रेकेट के अंदर minus का sign है तो plus minus minus हो जाएगे 30 minus 0.53 तो ये हमारा answer आजाएगा 29.47 तो ये हमने mean calculate किया step deviation method से देखिए आप चाहूँ तो shortcut method भी लगा सकते हो उस time पर जब statement में कुछ भी नहीं कहा हो जब statement में कुछ भी नहीं कहा तो आप direct method भी लगा सकते हो shortcut method भी लगा सकते हो step division method भी लगा सकते हो ये आपकी अपनी मर्जी लेकिन अगर किसी statement में clear कर दिया कि आपको ये method लगाना है तो जो method आपको बोला है statement में वही method आपको लगाना पड़ेगा देखिए shortcut method हमने कर लिया था step division में कितना अलग है बस हमको क्या करता है इस d में हमको कोई common factor निकालना है और common factor दिखिए जो भी होगा वो साफ दिख जाएगा जैसे कि यहाँ पर 10 हमें common factor दिख रहा है या सभी 10 की multiples हैं तो 10 को हमने as a common factor ले लिया 10 इन सब में क्या है common उसके बाद d दाइश हमारा निकलेगा इनका टोटल कर देंगे और उसके वादिये सारी values हम पूर्मुला में पूट कर देंगे अपनी इस equation को solve कर लेंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा हमारा answer आजाएगा मीं आजाएगा तो आपको इस तहरे equation करने है discrete series से step division method लगाके मीं calculate करना है तो इसे method की साथ जो discrete series है हमारी वो क्या हो जाती है complete हो जाती है next video lecture में हम क्या करेंगे continue series से हम mean calculate करना सीखेंगे continue series में भी आप इनी तीन methods को देखोगे direct method होगा, shortcut method होगा और step division method होगा तो continue series को हम next video lecture में देखेंगे तब तक के लिए बने रहे हमारे channel के साथ study करती रहे, thank you लुष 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 वजगे बने लुषे